दलसिंहसराय नगर परिषद का चुनाव सरगर्मी तेज हो चुकी है। हमारे साथ है संभावित उम्मीदवार संतोष चौधरी। हम जानेंगे संतोष चौधरी जो अपने आप को संभावित उम्मीदवार मानते हैं मेयर पद के लिए, उनसे हम बात करते हैं और जानते हैं नगर परिषद के लिए क्या है उनके पास विचार और वह किस उपलक्ष्य या लक्ष्य को लेकर नगर परिषद चुनाव में आ रहे हैं। हमारे साथ हैं संतोष कुमार चौधरी।
जी प्रणाम, मैं संतोष कुमार चौधरी, नगर परिषद अध्यक्ष पद से खड़ा होने का संभावित उम्मीदवार हूँ।
किस किस लक्ष्य के, के साथ आप मेयर पद पर नगर पंचायत चुनाव में आना चाह रहे हैं? कुछ मोटिव अपना बताइए जो जिसको लेकर आप नगर परिषद चुनाव में आ रहे हैं।
दलसिंहसराय का कितना चेयरमैन बने आए गए, अभी तक दलसिंहसराय का विकास अधूरा है। मैं दलसिंहसराय का ही एक बेटा हूँ। शुरू से दलसिंहसराय से मेरा दिली जुड़ाव है। यहाँ पर बहुत सारी समस्या है जल जमाव की, आधा दलसिंहसराय पानी से डूबा रहता है। यहाँ बहुत ज़्यादा समस्या है जो दलसिंहसराय से कचरा बाहर रखने का व्यवस्था नहीं किया गया है अभी तक। बहुत सारा कचरा मार्केट के अंदर जमा रहता है। दलसिंहसराय में अभी तक बालिका के लिए स्कूल में यह व्यवस्था नहीं हो सका है जो जितना बालिका विद्यार्थी है उसको कम से कम बेंच टेबल पर बैठने का भी सौभाग्य प्राप्त नहीं हो रहा है। अगर सब विद्यार्थी चले आवे तो खड़ा रह के पढ़ना पड़ता है। दलसिंहसराय में अभी तक न कोई पार्क बना, न कोई यहाँ स्टेडियम बना, न कहीं खेलने का सुविधा कुछ दिया गया। मैं उन सारी चीज़ पर फोकस करके दलसिंहसराय का विकास करना चाहता हूँ, नेता नहीं बेटा बनकर।
आपने बताया कि बालिका के शिक्षा के लिए मतलब पर्याप्त व्यवस्था नहीं है, दलसिंहसराय में महिला कॉलेज तक नहीं है। क्या अगर नगर परिषद में आप चुन कर आते हैं तो महिला कॉलेज बनाने को लेकर आपका क्या विचार है और क्या चाहते हैं?
दलसिंहसराय में अगर मैं चुन के आता हूँ तो दलसिंहसराय नगर पंचायत से नगर परिषद बन चुका है। इसमें बहुत सारे ज़मीन भी मुहैया हो जाएगा। हम उसमें महिला कॉलेज निर्माण बनाने का, उसमें गर्ल हाई स्कूल पर्याप्त जगह में बनाने का, ज़मीन व्यवस्था मुहैया कराने के लिए भरपूर प्रयास करके बनाऊंगा। यही मेरा लक्ष्य रहेगा।
नगर पंचायत जो अब नगर परिषद बन चुका है उसमें स्वास्थ्य व्यवस्था बहुत लचर है, हॉस्पिटल हैं पर वैसी व्यवस्थाएं नहीं है, पार्क नहीं है, पार्किंग की व्यवस्थाएं नहीं है, लाइट का उत्तम व्यवस्था नहीं है, सड़कें हैं पर नाला नहीं है और कुछ ऐसे ग्रामीण क्षेत्रों को नगर परिषद में जोड़ा गया है जहां की विकास करना अति आवश्यक है। उसको लेकर आप आपके मन में क्या विचार है और क्या-क्या मोटिव लेके आए हैं चुनाव के लिए?
दलसिंहसराय में जहाँ तक मेरा समझ है, जहाँ जहाँ मैं गया, गाँव जो जुड़ा है उसमें भी जल जमाव सड़क पर बगैर ठेहुना भर पानी में नहीं चल सकते हैं, वही हाल है। शहर में तो है ही। आज वीआईपी कॉलोनी कहने को वीआईपी कॉलोनी है, हम उसमें जब वर्षा हो जाएगी चलेंगे तो ठेहुना भर पानी में डूब के चलेंगे। आज मैं मस्जिद के बगल में सरदारगंज चौक पे देखता हूँ, अगर मैं बगल में बलान नदी रहने के बावजूद भी उस रास्ते में चलूँगा तो ठेहुना भर पानी में चलूँगा। तो दलसिंहसराय का नया नगर परिषद बनने से मैं समझता हूँ जहाँ तक कि दलसिंहसराय का पानी तेलसर चौर के द्वारा भी, बलान नदी के द्वारा भी और मटिहानी चौर के द्वारा भी निक, निकल सकता है और जल जमाव समस्या से निजात हो सकता है। सड़कें जो भी हैं उसमें नाला की सुविधा बगल में ज़रूर होना चाहिए, जिससे कि पानी सड़क पर नहीं लगे और सड़क जल्दी नहीं टूटे। मैं यही आपके द्वारा कहना चाहता हूँ, जो मैं अगर आ जाता हूँ तो मैं दलसिंहसराय में कोई भी विकास की योजना में अपना कमीशन नहीं लूँगा, वह पैसा विकास में लगाऊँगा। यही मेरा कहना है ईमानदारी पूर्वक।
तो आपका कहना है कि अभी तक नगर पंचायत के जितने भी पदाधिकारी थे या जो चेयरमैन थे, अध्यक्ष थे, वह सभी लोग कमीशन ले, ले का काम करते हैं, क्या लेने का काम करते हैं?
यह मैं नहीं कह सकता हूँ, चूँकि इसको मैं साबित नहीं कर सकता हूँ, इसीलिए यह मेरा कहना नहीं है। मेरा अपना कहना है जो मैं अपना ईमानदारी पूर्वक उसमें काम करूँगा, उसमें कोई मेरा हिस्सा शेयर जेब गरम करने का काम मैं नहीं करूँगा।
कुल मिलाकर आप निस्वार्थ सेवा के लिए नगर नगर परिषद मेयर पद के के लिए उम्मीदवारी पेश के लिए आप लोग आए हैं। और नगर परिषद का जो क्षेत्र है और इसमें जो मेयर पद के बहुत सारे ऐसे उम्मीदवार हैं जो वर्तमान में हैं और कई नए चेहरे भी होंगे, तो आप अपने आप को कहाँ पे देख रहे हैं?
मैं दलसिंहसराय में अब तक जितने भी मेयर बने, नगर परिषद नहीं रहने के चेयरमैन के पद पर रहे, आज तक दलसिंहसराय का विकास अधूरा है, अब तक नहीं कर पाए हैं विकास। मैं उस अधूरा विकास को पूरा करने का काम करूँगा, यही मेरा लक्ष्य है।
नगर परिषद के चुनाव को लेकर आपके पास कोई दस पॉइंट ऐसा बताइए जो आप चुनाव जीत कर आते हैं तो सबसे पहले उस काम के लिए आप आगे आएँगे और उस काम के लिए अपना आवाज़ बुलंद करेंगे।
नगर परिषद के लिए मेरा पहला प्राथमिकता जल जमाव की रहेगी।
उसके बाद मेरा दूसरा प्राथमिकता रहेगी जो दलसिंहसराय के नगर के अंदर कचरा नहीं रहना चाहिए। मेरा तीसरा प्राथमिकता रहेगा कि जो दलसिंहसराय नगर परिषद क्षेत्र में ज़्यादा से ज़्यादा बिजली सुविधा हो, उसमें बिजली को बेचा नहीं जाए, चोरी नहीं हो, तीसरा प्राथमिकता रहेगा। मेरा चौथा प्राथमिकता रहेगा जो बालिका स्कूल के लिए जगह नहीं है, नए नगर परिषद में जो भी गांव जुड़े हैं, जहां से भी ज़मीन होगा, ज़मीन मुहैया करा के मैं वहां बालिका स्कूल का बनाने का मांग करूंगा अपने लोकल विधायक से। ऊपर तक जहां भी हमको बोलना पड़ेगा सरकार से हम यह मांग रखेंगे, महिला कॉलेज की मांग रखेंगे। सड़क अच्छा हो, जो आदमी कभी भी दिन रात निकले, वर्षा हो या धूप हो या ठंडा हो, तो कम से कम सड़क पर घूम सके, इस लायक व्यवस्था सड़क का रहना चाहिए। पानी नाला में नहीं रुके, उसका जो उस ढंग से नाला बनाया जाए, जो ऐसा नहीं जो बीच में नाला ऊंचा में बन गया, इधर भी नीचे है, इधर भी नीचे है, पानी बाहर निकल नहीं पाया। योजना तो हो गया लेकिन लाभ उससे कुछ भी नहीं मिला आम जनता को। तो ऐसा नाला नहीं बने, ऐसा बने जो पानी बलान नदी तक पहुँचे, जो पानी तेलसर चौर तक पहुँचे या मटिहानी चौर तक पहुँचे। उसके बाद मेरा यह रहेगा कि दलसिंहसराय नगर परिषद बहुत बड़ा क्षेत्र है, इसमें कहीं एक अगर मान लिया जाए हम पार्क बनाते हैं तो एक पार्क में सब आदमी नहीं उसका लाभ उठा पाएंगे। तो ज़्यादा से ज़्यादा पार्क इसमें हो जो हर मोहल्ला का आदमी, हर जगह का आदमी इससे लाभान्वित हो। घूमने फिरने शाम पर मन नहीं लगा तो मन बहलाने के लिए घूम फिर ले। उसके बाद सोचे तो बहुत कुछ है, जो करने का मौका मिलेगा तो बहुत कुछ करना चाहते हैं, लेकिन एक बहुत बचपन में ही हम ख्वाब देखे थे जो दलसिंहसराय में एक स्टेडियम हो, एक खेल का मैदान हो, जो कि अब अगर <laughs> मेरे पास ऐसा मौका मिला तो उसका भी प्राथमिकता रहेगा। बिजली बेचा नहीं जाए, जितना भी उसका उपभोक्ता है उसको पूर्ण बिजली मिले, अंधेरा का सामना कम करना पड़े, उसी से सारा विकास होता है। यही सब रहेगा। दलसिंहसराय के जितना भी बॉर्डर एरिया है, मैं प्रशासन से अनुरोध करूंगा उनसे मिलके जो उसमें कम से कम बैरियर लगा दिया जाए, जो अपराधी घटना कर करके दलसिंहसराय से बाहर नहीं जाए, जो यहाँ का आदमी सुरक्षित रहे। मेरा यही सब सपना है। अगर आप लोग मौका देते हैं तो ये सब सपना पे हम काम करेंगे।
नगर पंच नगर परिषद के लोगों से जो यहाँ की जनता है, जो आम आवाम है, उनके लिए क्या संदेश देना चाहेंगे?
नगर परिषद के जनता से मेरा संदेश है, मैं नेता नहीं बन के आया हूँ, एक समाज सेवी कार्यकर्ता हूँ। मैं बेटा बन के दलसिंहसराय का सेवा करूँगा, चाहे वो बत्तीस नंबर गुमती का समस्या हो, मैं जी जान लगा दूंगा। अगर हमसे जितना हो पाएगा, जितना ऊपर वाले नेता हो, यहाँ का जो लोकल नेता जो जीते हुए हैं उनसे मांग रखूँगा, चाहे वो विधायक जी हो, सांसद जी हो, जो भाई दलसिंहसराय का आप थोड़ा यहाँ आप वोट लेने के वक्त आते हैं, वोट लेके जीत जाते के चले जाते हैं। यहाँ का जनता एक तरफा आपको सपोर्ट वोट करता है। एक बार दलसिंहसराय का जो दुख दर्द है बत्तीस नंबर गुमती, जो इलाज के बगैर पेशेंट मर जाता है गाड़ी में, इस समस्या को प्राथमिकता दे के दूर करने की कृपा करें, यही मेरा मांग है दलसिंहसराय।
हमारे साथ से संतोष कुमार चौधरी, नगर परिषद के भावी मेयर पद के उम्मीदवार, Samastipur Town के लिए अंगद कुमार सिंह की रिपोर्ट। धन्यवाद।